नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों, फ्यूचर एंड ऑप्शन का प्राइस सेक्शन अगर आपने आज मिस किया तो आपने एक बहुत बड़ी चीज मिस करी है। Mahindra and Mahindra future and option का प्राइस सेक्शन था आज। टेलीग्राम चैनल पे हमारे देखिएगा, मार्केट ओपन होने से पहले ही दिया जाता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और शानदार मोमेंटम देखिएगा, चार्ट से लर्निंग तो आती है और देखिए शानदार मोमेंटम एक्सट्रीमली देखिएगा तीन परसेंट से भी ज्यादा का मोमेंटम देखने को मिला है। एक बार चेकआउट करिएगा। कल मिस नहीं करना चाहते हैं फ्यूचर एंड ऑप्शन का प्राइस एक्शन तो डिस्क्रिप्शन में केवल एक लिंक दिया गया है, क्लिक करिए, हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए और उसके बाद आप early in the morning research किया हुआ एक प्राइस एक्शन आपको देखने को मिलेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट अपडेट मैंने कहा था मंडे से आना शुरू हो जाएगी। अब कल से आपको कॉशियस रहना है क्योंकि कल भी बहुत सारा डेटा आना है, एक एक करके मैं बताता जाऊंगा। एक पहला वीडियो मैंने बना दिया था और एक पर्टिकुलर अपडेट आई है जो मार्केट के लिए कहीं से भी अच्छी नहीं है और इसके बेसिस पे रिएक्शन आना भी शुरू हो गया है। यूएस मार्केट में रात के एक बजे मैं अपडेट करूंगा टेलीग्राम चैनल पे, यूएस मार्केट की गिरने की संभावना है क्योंकि मैं आपको बताऊंगा वहां पे क्या इंडिकेटर है जो ऐसे इंडिकेशन दे रहे हैं। और सीएनबीसी पे जाके आप पूरा आर्टिकल पढ़ सकते हैं। जो ये पर्टिकुलर अपडेट आई है 46 मिनट पहले आई है, आप चेकआउट कर सकते हैं। और हम कह रहे हैं ना कि आ, कुछ वेस्टर्न कंट्रीज, जो वेस्ट की कुछ कंट्री कोलैप्स कर सकती हैं इस पर्टिकुलर फाइनेंशियल क्राइसिस के कारण, देखिएगा कोलैप्स कर सकती हैं क्योंकि वहां महंगाई अनप्रिडिक्टेबल जोन में चली गई है, यानी कि इतना कभी प्रिडिक्ट नहीं किया गया। लाइक जब से यूरो बना है पूरा यूरोपियन मार्केट, तब से इतना प्रिडिक्ट नहीं किया गया अब तक जितना पर्टिकुलर वहां इन्फ्लेशन देखने को मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं European market cautious as eurozone inflation GDP data bleak picture. तो आप देख सकते हैं आप पूरी तरीके से यहां पे सिनेरियो चेंज हो चुका है, एक्शन लिए गए हैं बट स्टिल एक्शन का कोई असर देखने को नहीं मिल रहा है क्योंकि वेस्टर्न कंट्रीज में एनर्जी के बहुत ज्यादा प्राइसेस बढ़ चुके हैं, ये मैंने आपको बताया था। और जब देखिएगा क्या होगा, मैंने आपको ये भी बताया था कि जब विंटर्स आएंगे, पीक सीजन आएगा, तो वहां पे चीजें और पिक्चर डिफरेंट होगी। तो अगर आप देखेंगे अपडेट आज का ही है, चेकआउट कर सकते हैं। और पूरी तरीके से यूरोजोन का इन्फ्लेशन का डेटा आ चुका है, जीडीपी का डेटा आ चुका है जो कि काफी खतरनाक आया है जैसा कि आप देख सकते हैं। और ये सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप इस आर्टिकल पे जाके पढ़ सकते हैं, पूरी की पूरी। देखिएगा जो इंफॉर्मेशन है यहाँ पे पढ़ सकते हैं जाके आप।
तो अब देख लीजिए यहां नया रिकॉर्ड बनाया है, ये देखिए नया रिकॉर्ड यूरोजोन में, जिसमें देखिएगा 19 देश हैं, कम कंट्रीज नहीं है, एक कंट्री की बात नहीं हो रही है, पूरे यूरोपियन मार्केट की बात हो रही है एक तरीके से। 19 देश हैं और कलेक्टिवली वहां का जो पर्टिकुलर इन्फ्लेशन है वो अक्टूबर में आ चुका है 10.7%। आप समझ सकते हैं अभी तक ये नंबर आपने कहीं नहीं सुना होगा, ना इंडिया में, ना अमेरिका में, ना अदर देखिएगा इतनी एशियन कंट्रीज में आपने 10.7% का इन्फ्लेशन देखा होगा। बट यहाँ पे यूरोजोन में जो प्राइस है वो 10.7% तक बढ़ चुके हैं। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे जो जीडीपी ग्रोथ है वो अगर आप देखेंगे वो बिल्कुल ना के बराबर है, 0.2% का ग्रोथ आपको, आपको देखने को मिल रहा है, तो वो ना के बराबर। ग्रोथ तो देखिएगा स्लो हो ही गई है, क्योंकि ग्रोथ इसलिए स्लो हो रही है क्योंकि यहाँ पे इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए ईसीबी ने, मैंने आपको दिखाया भी था, ईसीबी ने एक दिन पहले रेट हाइक किया था 0.75 बेसिस का, बट स्टिल इतना एक्शन लेने के बाद भी, दो बार एक्शन लेने के बाद भी अगर ये डेटा आ रहा है two point seven, sorry, ten point seven percent का, तो आप समझ लीजिए ईसीबी का रिएक्शन कितना बड़ा आने वाला है, यानी कि ईसीबी कितना ज्यादा हार्श और कितना ज्यादा देखिएगा यहाँ पे मॉनेटरी टाइटनिंग करने वाला है, जिससे कैपिटल मार्केट को इंपैक्ट होगा और कई सारी यूरोपियन इकोनॉमीज को भी इंपैक्ट होगा अगर ये पर्टिकुलर यानी कि ये जो इन्फ्लेशन का डेटा है ये ऐसे ही बना रहता है। तो आप देख सकते हैं, तो पहले मैं आपको बताना चाहूंगा ये ऐसा पहली बार हुआ है, first since the euro was introduce, यानी यूरो जब से इंट्रोड्यूस हुआ है मोर देन 20 इयर्स एगो, 20 साल हो गए हैं, surging more than anticipated after temporary government, अगर आप देखेंगे मेजर्स, अगर आप देखेंगे पूरी तरीके से एनर्जी के क्राइसिस का इंपैक्ट देखने को मिल रहा है। और जब से आज तक यूरो इंट्रोड्यूस हुआ है तब से आज तक ये चीज नहीं हुई है कि इतना ज्यादा इन्फ्लेशन इस पर्टिकुलर देखिएगा जोन में हो जाए। और अगर आप देखेंगे यहाँ पे चेकआउट भी करेंगे, तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे चेकआउट भी करेंगे तो आप देख सकते हैं euro area inflation surge to a fresh all time high while the bloc economy lost momentum, reinforcing fear that recession is now all but unavoidable. अगर आप देखेंगे यहाँ पे चाहे कुछ भी कर लिया जाए, रिसेशन जैसे पर्टिकुलर देखिएगा फियर आ चुका है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे जितने भी पर्टिकुलर रिकॉर्ड एस्टिमेट किए गए थे उनको भी ब्रीच कर दिया है। आप चेकआउट कर सकते हैं पूरी तरीके से, तो वो भी एक बड़ी चीज है। और ये तब हो रहा है जब आप समझ सकते हैं 75 बेसिस का ईसीबी ने अभी जल्दी देखिएगा रेट हाइक किया था, लगातार रेट हाइक किए जाने के बावजूद भी अगर इस तरीके का मोमेंटम है तो ये पूरे के पूरे जो 19 मेंबर हैं यूरोजोन में, with consumer price inflation soaring to record high in October, growth slowing, और देखिएगा ग्रोथ अभी से स्लो है, तो जब मॉनेटरी टाइटनिंग होगी इन्फ्लेशन को कम करने के लिए तो ये पूरा यूरोजोन रिसेशन में चला जाएगा। पूरा क्लियरली देखिएगा, वॉच आउट करिएगा, 2023 में ये चीज होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे जब कंट्रोल आएगा तो आप देख सकते हैं। और यहाँ पे जो चाइना की फैक्ट्री एक्टिविटी है वो भी मिसिंग कर रही है एक्सपेक्टेशन को, क्योंकि वहाँ पे जीरो कोविड पॉलिसी है, तो वहाँ से भी स्लो डाउन देखने को मिलेगा, यूरोजोन से भी स्लो डाउन देखने को मिलेगा, अमेरिका से भी स्लो डाउन देखने को मिलेगा। तो कहीं ना कहीं इकॉनमीज थोड़ा सा परेशान होंगी। और जब से ये डेटा आया है तब से देखिएगा बॉन्ड मार्केट रिएक्शन में आ चुका है। आप देख सकते हैं जितने भी बॉन्ड मार्केट हैं उसमें रिएक्शन देखने को मिल रहा है, आप चेकआउट कर सकते हैं। तो इसलिए थोड़ा सा कॉशियस रहिए, क्योंकि हम लोग मार्केट में एक पर्टिकुलर देखिएगा रेजिस्टेंस पे बैठे हैं 18,000 के, और अभी अगर आप देखेंगे तो डॉलर इंडेक्स में भी देखिएगा थर्ट पॉइंट थ्री फाइव बेसिस का देखिएगा जंप देखने को मिला है। आप देख सकते हैं ये, ये था क्लोजिंग 110.75 की, और अभी जो डॉलर इंडेक्स देखने को मिल रहा है 111.10 देखने को मिल रहा है। तो रात को 1 बजे अपडेट करूंगा डॉलर, यानी कि डॉलर में, और देखिएगा डो जोन्स में यहाँ पे देखिएगा थोड़ा प्रेशर आ सकता है, तो वो मिस मत करिएगा अपडेट। और फर्दर जो भी अपडेट आती है मैं प्रोवाइड करूंगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.